हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Adda247 पर और उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। प्रणाम प्रीति मैम, प्रणाम, hi hello, very very good evening दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग और तैयारी कैसे चल रही है आप सभी की? भाई फटाफट आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ और सेशन को स्टार्ट करते हैं हम लोग बिना लेट किए हुए। गाइस आज का जो सेशन है वो पूरा का पूरा बेस्ड है banking awareness के ऊपर, ठीक है। सो गाइस श्री गणेश करते हैं और इस बार अगर यहां से अगर क्वेश्चन आते हैं, अगर banking awareness से क्वेश्चन आते हैं तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इसके बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। जी हाँ सनी भाई, लाइट लाइट है, ठीक है, लाइट आ गई। So hi Manoj sir, hello Chintan sir, very very good evening. और आ, आते हैं दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। और दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा आज आपकी वॉइस कम आ रही है, एक मिनट, अभी सही है आपकी, अभी आवाज सही आ रही है? चिन्मय बहुत बहुत बधाई भैया, एक एक आपका एक स्टेज क्लियर हुआ। प्रियांशु, वो आपको भी प्रियांशु बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत बधाई हो, ठीक है। एंड uh, हर हर महादेव प्रशांत भाई, ठीक है। सो आते हैं गाइस, स्टार्ट करते हैं अपना सेशन बिना लेट किए हुए। और जैसा कि आपको पता है यहाँ पर कि गाइस हम लोग बात कर रहे हैं इसकी कि आ, अपने माइक को इंक्रीज है, माइक वॉल्यूम इंक्रीज है, वॉल्यूम तो इंक्रीज है, आप देख लो यहां से सब कुछ ओके है। सबके साथ प्रॉब्लम आ रही है वॉल्यूम की, ठीक है। सो गाइस आज जैसा कि आपको पता होगा दोस्तों, आवाज बढ़ा लो, ओके चलो, अभी आवाज आ रही है? अभी आप सभी को आवाज आ रही है कि नहीं? हाँ या ना? अभी बोलो कैसा आवाज है? अंकुर भाई आपको भी बहुत बहुत बधाई, ठीक है। सो गाइस स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना सेशन। और जैसा कि आपको पता होगा गाइस क्या कि आज डबल वैलिडिटी है सभी ई बुक और टेस्ट सीरीज, और आज के साथ क्या आज भी और कल भी रहेगा। तो गाइस आपको याद रखना वाई थ्री जीरो सेवन लगा के आप ग्रैब कर सकते हो कोई सा भी बैंक महापैक, कोई सा भी बैंक महापैक और बैंक महापैक प्लस और टेस्ट सीरीज और ई बुक सब कुछ, ठीक है गाइस। तो आते हैं स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों सबसे ठीक है, और सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यहां पर है, यहां पर टाइमर होगा आपका, आप देखते चलना, ठीक है, और श्री गणेश करते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये गाइस, क्वेश्चन ये है कि who authorises an entity to commence और operate a payment system in India. Guys सबसे पहला क्वेश्चन आपको जवाब देना है, NPCI, RBI, ministry of finance, SEBI या नन ऑफ द अबव। जवाब दीजिएगा कि भारत में भुगतान प्रणाली शुरू करने या संचालित करने के लिए एक इकाई कौन अधिकृत करता है। और समय समाप्त हो गया दोस्तों आपका यहां पर, और इट्स करेक्ट आंसर इज क्या, option A is the correct answer. NPCI जो 2008 में आया था, हेड कौन है, दिलीप आसबे साहब। कौन हेड है, दिलीप आसबे। इसके दो बॉडीज है, एनबीबीएल, कौन कौन है, एनबीबीएल और एक एनआईपीएल, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं दोस्तों। लगभग 150 क्वेश्चन है आपके, 150 क्वेश्चन, और हम लोगों ने एक घंटे में खत्म करना है। थोड़ा स्पीड बहुत तेजी से लेके चलना आप लोगों ने, अगर कहीं डाउट हो तो आप कमेंट करना, हम उस डाउट को क्लियर करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये guys, the monetary policy committee has how many members. दोस्तों एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में कितने सदस्य होते हैं, यानी समिति में कितने सदस्य हैं। गाइस टाइम समय शुरू हो गया है, 3 5 6 8 none. Guys monetary policy committee 2016 में उर्जित आर पटेल कमेटी की रिकमेंडेशन पे लाया गया था। किसकी कमेटी की रिकमेंडेशन पे? उर्जित आर पटेल। और इसका आंसर क्या है? Well done guys, very good, it's correct answer is option 6, option C is the correct answer. जी हाँ दोस्तों, वेल डन, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, लगे रहिए लगे रहिए, ग्रेट गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये क्वेश्चन क्या है, which of the following technology aim to reduce the scope of check fraud and check processing time and time start now. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक का उद्देश्य चेक फ्रॉड और चेक प्रोसेसिंग समय के दायरे को कम करता है? NEFT, guys NEFT fund transfer के लिए यूज किया जाता है, RTGS fund transfer, cheque truncation system, guys cheque truncation system, cheque truncation system और ये क्या है, यूपीआई, यूपीआई फंड ट्रांसफर, यानी ऑप्शन क्या है आपका, C is the correct answer. जी हाँ दोस्तों, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, अभी बेसिक क्वेश्चन चल रहे हैं, आगे थोड़ा लेवल अभी आपका बढ़ेगा, आप जवाब देना गाइस, चेक ट्रंकेशन सिस्टम। अगला question, name the chatbot launched by NPCI to create awareness of digital payment product and guys time start now. दोस्तों डिजिटल भुगतान उत्पादों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए एनपीसीआई द्वारा शुरू की गई चैटबॉट का नाम क्या है? ठीक है, फटाफट जवाब दीजिएगा, पैसा, नोहारा, पाई, एनपीआई या none of the above. Guys जी हां चिंतन सर, सीटीएस आया था 2010 में और आरबीआई ने इसको लाया था चेक ट्रंकेशन सिस्टम को 2010 में। और दोस्तों समय समाप्त हो गया, यहां पर इसका करेक्ट आंसर है क्या है, PAI. Guys option C is the correct answer, C is the correct answer. दोस्तों याद रखिएगा एनपीसीआई और एनपीसीआई के प्रोडक्ट के नाम आपको याद रखने हैं, एनएसीएच, बीबीपीएस, रुपे, यूपीआई, यूपीआई भीम ऐप, ठीक है, एनईटीसी, एनईटीसी और क्या बचा, ई रूपी। गाइस ई रूपी, ये सारे प्रोडक्ट किसके हैं, एनपीसीआई के हैं, ये याद रखना आप लोगों ने, ठीक है। जी हाँ, जी हाँ, हैप्पी हैप्पी भाई, ठीक है। NBFC ombudsman scheme is being introduced under which act? And guys time start now. दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि अब एनबीएफसी अंबड्समैन, बैंकिंग अंबड्समैन और डिजिटल ट्रांजैक्शन अंबड्समैन को इंटीग्रेट कर दिया गया। क्या कर दिया गया? इंटीग्रेट कर दिया गया बेटा। तो आपको ये तो पता ही है। तो गाइस यहां पर आपको जवाब देना है अलग से। अगर एनबीएफसी अंबड्समैन स्कीम की बात करें जो इंट्रोड्यूस किया गया था किस एक्ट के अंडर में दोस्तों, इसका भी जवाब देना आप लोगों ने, ठीक है। तो गाइस इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, तो दोस्तों वो आपको याद रखना आरबीआई एक्ट 1934 सेक्शन 45 एल में है, सेक्शन 45 एल में मेंशन किया गया। मेरी बात गौर कीजिएगा। अब अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए, चलो सर आपने एनबीएफसी को तो आरबीआई एक्ट में लेके चले गए, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट किस ईयर में, यानी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में कौन है, तो गाइस बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के सेक्शन 35 ए में मेंशन किया गया है बैंकिंग अंबड्समैन को। किसको? बैंकिंग अंबड्समैन को। दोस्तों आपको याद रखना, तो यहां पे जस्ट अपोजिट दिखेगा आपको, बैंकिंग अंबड्समैन बीआर एक्ट में आएगा और एनबीएफसी अंबड्समैन आरबीआई एक्ट में आएगा। ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। तो यहां पे आपका क्या आ जाएगा, आरबीआई एक्ट 1934, ठीक है, सेक्शन 45 एल। गाइस ये ध्यान रखना आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा, ये क्वेश्चन रहा ये और समय शुरू हो गया, फटाफट जवाब दीजिएगा, ठीक है। Is a specialised financial institution that buy the NPAs और bad assets from banks and financial institutions. Guys एक विशेष वित्तीय संस्थान है जो बैंकों और वित्तीय संस्थानों से एनपीए या खराब संपत्ति खरीदता है। और समय समाप्त हो गया दोस्तों, आपके आंसर जवाब देने हैं, फटाफट जवाब दीजिएगा। जी हाँ, जी हाँ चैटर्जी सर, पीडीएफ में सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड हो जाएंगे भाई, आपको अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं है, सारा पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगा क्लास एंड होने के साथ ही। और सुबह से लेके अभी तक जितने भी क्लासेस हुई हैं सबके पीडीएफ प्रोवाइड होंगे आपके। और जी हाँ दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या है गाइस? इसका करेक्ट आंसर है आपका एआरसी। गाइस याद रखना एएमसी, एएमसी का पूरा नाम है asset management companies. Guys asset management company, और एआरसी का पूरा नाम है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। गाइस याद रखना रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। एआरसी दोस्तों इसको लाइसेंस दिया जाता है सरफाइसी के अंडर में, सरफाइसी एक्ट गाइस याद रखिएगा सरफाइसी एक्ट 2002 के सेक्शन 3 में इसको लाइसेंस दिया जाता है। और एएमसी दोस्तों कौन किसके अंडर में आता है? सेबी के अंडर में आता है गाइस, सेबी याद रखना। सभी एएमसी गाइस, सभी एएमसी सेबी के अंडर में, और गाइस सभी एआरसी याद रखना, सभी एआरसी सरफाइसी एक्ट 2002 सेक्शन 3 के अंडर में इसको लाइसेंस दिया जाता है। और किसके अंडर में आता है ये? आरबीआई। तो गाइस ऐसे याद रखना, एआरसी और एएमसी दोनों का रोल अलग-अलग है साथियों, ये ध्यान रखिएगा आप लोगों ने। ये मैनेजमेंट का काम करती है, वो रिकंस्ट्रक्शन का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ। Which new service has launched by State Bank of India for its customers to withdraw money from ATMs without using debit cards? And guys, time start now. दोस्तों बिना using debit card, अगर आपके, ठीक है, अगर आपके, अगर आपके पास, आप कस्टमर हो एसबीआई के, आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है, आप पैसा विड्रॉ करना चाहते हो, तो गाइस आपको जवाब देना है यहां पे कि किस, किसके थ्रू आप पैसा विड्रॉ कर सकते हो एसबीआई से। तो गाइस आपका आंसर क्या होगा? It's correct answer is YONO cash. दोस्तों योनो आपको याद रखना है, योनो का पूरा नाम you only, guys you only need one, guys you only need one. दोस्तों योनो ने अभी एक नया फीचर ऐड किया है अपने यहां, सिम बाइंडिंग फीचर। किससे बचने के लिए? डिजिटल फ्रॉड से बचने के लिए। किससे बचने के लिए? तो गाइस डिजिटल फ्रॉड से बचने के लिए योनो ने एक नया फीचर ऐड किया है जिसका नाम क्या है? तो गाइस आपको याद रखना योनो कैश के नाम से। क्लियर है साथियों? आपको याद रखना YONO cash, you only need one, guys you only need one. अगला question, The Banking Ombudsman Scheme was revised in 2006. The scheme was firstly introduced in India in the year. Guys, time start now. दोस्तों अभी आपने देखा होगा बैंकिंग ombudsman जो स्कीम चल रहा है मेरे दोस्तों वो आपका 2006 वाला चल रहा है, लेकिन ओरिजिनली अगर हम बात करें कि मेनली ये दोस्तों किस ईयर में इसको इंट्रोड्यूस कराया गया था, तो गाइस वो कौन सा ईयर था? और भैया फटाफट जवाब दे दो। अनस्टॉपेबल का जवाब आया है, सबसे पहले जवाब है 1995, 1995, चिन्मय 1995, पलक ए 1992, ओके, बाकी के सब लोग 1995। गाइस इट्स करेक्ट आंसर इज 1995, ये याद रखना। गाइस बैंकिंग ombudsman की बात करें, सुनिएगा शॉर्ट्स में लिख रहे हैं, बैंकिंग ombudsman गाइस 2006 एक्चुअल आया था ये दो हजार, अ, उन्नीस सौ कब, उन्नीस सौ पंचानवे में आया था बैंकिंग ombudsman आपका, ठीक है। गाइस अगर एनबीएफसी ombudsman की बात करें, एनबीएफसी 2018 में आया था, किस ईयर में? 2018 में। और गाइस डिजिटल ट्रांजैक्शन ombudsman की बात करें तो ये आया था 2019 में, ठीक है। तो गाइस ये तीन आपको याद रखने हैं जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये, Guys, what do you understand by open market operations? Guys, open market operation से आप क्या समझते हो? और समय शुरू होता है अब। गाइस यहां पर टाइमर आपका चल रहा है, आपको फटाफट उस गिवन टाइम में आपको जवाब देना है। महादेव भैया, मुन्नू सर, फटाफट जवाब दीजिएगा। ओपन मार्केट ऑपरेशन से आप क्या समझते हो? गाइस ओपन मार्केट ऑपरेशन किसका टूल है? आरबीआई के मॉनेटरी पॉलिसी का टूल है। किसका है? मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे सेबी का इंटरप्शन होगा? जी नहीं, गलत होगा पहला option. Selling of currency of RBI, RBI कभी सेल नहीं करता करेंसी, गलत है। गाइस यहां पर sale of gilt edged securities by the government, option C is the correct answer. सबसे बेसिक आंसर होगा गाइस, ये आपको याद रखना, option C is the correct answer guys, well done. Next question move करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये guys, CRR is defined in of RBI act 1934 and दोस्तों समय शुरू होता है अब। गाइस सीआरआर इनमें से जो डिफाइन किया गया है आरबीआई एक्ट 1934 के किस सेक्शन के तहत? गाइस किस सेक्शन के तहत? ठीक है, फटाफट जवाब दीजिएगा। कोई नहीं अंकित भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी आगे का देखो, आगे का देखो मेरे दोस्त, इतना होपलेस नहीं होते। अभी बहुत सारे ऑप्शंस आपके बचे हैं यार, बहुत सारे ऑप्शंस आपके बचे हैं, बस फोकस करो अपनी तैयारी पर। और जी हाँ दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 42 सबसेक्शन 1। गाइस याद रखना आरबीआई एक्ट 1934 सेक्शन 42 सबसेक्शन 1 में मेंशन किया गया गाइस, किसको? तो सीआरआर को। और दोस्तों यही अगर हम एसएलआर को लगे हाथ बात कर ले तो गाइस एसएलआर आया है आपका बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, ठीक है, 1949 सेक्शन 24 में मेंशन किया गया है किसको? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट को गाइस, सॉरी एसएलआर को, स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो को दोस्तों। क्लियर है गाइस, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चन बड़ा मजेदार और बहुत हलवा टाइप क्वेश्चन है मेरे भाई, फटाफट सेशन को शेयर कर दो एक बारी। और आज हम लोग का जो टारगेट है आपको याद रखना है, 150 क्वेश्चन होने से पहले 1000 पूरा करना है, ठीक है, एनी हाउ जैसे तैसे करके, साम दाम दंड भेद अपना के जो भी करना है। और दोस्तों समय शुरू होता है अब। Guys, a money deposit at a bank that can not be withdraw for present fixed period of the time is known as, किसको क्या बोलते हैं? ओके पूजा मैम, अभी और बेनिफिट होगा बच्चे, अब देखो तो सही, आपको बहुत सारी क्लासेस अभी आप क्लास करो, आपको नो डाउट डैम श्योर है आपको बहुत फायदा आने वाला है, गारंटी है इस बात का। और जी हाँ मेरे शेरों, it's correct answer is term deposit. Guys term deposit यानी कि आर राफा, आरडी और एफडी। और गाइस डिमांड डिपॉजिट किसको कहते हैं हम लोग? तो दोस्तों आपको याद रखना कासा, करंट और सेविंग। तो गाइस याद रखना term deposit and demand deposit. Next question guys, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है और टाइम स्टार्ट नाउ। दोस्तों, which of one of the following is not a function of the Reserve Bank of India? Guys, निम्नलिखित में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? गाइस, इनमें से कौन सा फंक्शन आरबीआई का फंक्शन नहीं है गाइस, इसका जवाब देना है। और गाइस सेशन को लाइक भी करते रहिएगा और ठीक है, तो फटाफट जवाब दीजिएगा, समय समाप्त हो गया दोस्तों। और इट्स करेक्ट आंसर क्या होगा? फिस्कल पॉलिसी फंक्शन। गाइस, जहां पर फिस्कल पॉलिसी आ गया वहां पे समझ लेना वहां किसका फंक्शन हो जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। एक्सचेंज कंट्रोल, जी हां। Issuance, exchange and destruction of currency note, जी हां ये करता है। मॉनेटरी अथॉरिटी फंक्शन, जी हां। सुपरवाइजरी एंड कंट्रोल फंक्शन, जी हां। यहां पे कौन सा फंक्शन नहीं है? Option A is the correct answer, option A function नहीं है, ये याद रखिएगा दोस्तों आप सभी लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा ये दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये है, क्या in banking business when the borrowers avail a term loan initially they are given a repayment holiday and this referred is as, guys this referred as, and time start now. Guys, banking व्यवसाय में जब उधारकर्ता एक सावधि ऋण प्राप्त करते हैं तो शुरू में उन्हें पुनर्भुगतान अवकाश दिया जाता है, उसे कहा जाता है subsidy, interest waiver, rephasing, interest concession या मॉरिटोरियम। गाइस फटाफट जवाब दीजिएगा। जी हाँ जी हाँ, विराट श्रीवास्तव सर, आपके जितने भी एमसीक्यूज होंगे आपके एग्जाम में जो पूछे गए हैं, जो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड है, इसके बाहर आपके शायद ही क्वेश्चन बने, जो कि जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे कर रखा है सर हमने। और एग्जैक्टली गाइस इसका करेक्ट आंसर होगा मॉरिटोरियम। दोस्तों क्या होगा करेक्ट आंसर गाइस? मॉरिटोरियम। क्या होगा? मॉरिटोरियम, यानी कि अवकाश, यानी कि जो आप पेमेंट करते हो ना, आपको आपने देखा होगा कोविड के टाइम पर यह वर्ड यूज किया गया था मॉरिटोरियम का, ठीक है गाइस, मॉरिटोरियम वर्ड यूज किया गया था जिसमें आपकी सिबिल खराब नहीं होगी। सपोज दैट अगर कोई इंटरव्यूअर आपसे पूछता है, ठीक है, कोई इंटरव्यूअर आपसे पूछता है कि क्या भैया हमने आपको, आपने लोन दे रहा है और लोन के टाइम पे मॉरिटोरियम प्रोवाइड किया बैंक के द्वारा कस्टमर को, ठीक है, तो क्या कस्टमर ने पे नहीं किया तीन महीने जो अवकाश दिया गया, क्या उसकी सिबिल खराब होगी? गाइस क्या उसकी सिबिल खराब होगी? तो गाइस आपको जवाब देना है जी नहीं, उसकी सिबिल खराब नहीं होगी। गाइस सिबिल क्या होता है? तो Credit Information Bureau of India Limited, Credit Information Bureau of India Limited is the full form of CIBIL. Clear है गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला question, the Aadhaar enabled payment system AEPS is a bank led model that facilitates banking facilities through banking co-responders across bank. However, Aadhaar enabled basic payment banking transaction do not include. And time start now. जवाब दीजिएगा इसका। अमन सर ये वही है यार, आपकी वही क्लास है, वही तो करो आप पहले।
आर्या मैम कमेंट देख लें या फिर पहले इसको देख लें? आर्या चौहान सर आपका कमेंट देख लें फिर इसको देख लें पहले। यार फटाफट जवाब दो, अगर पढ़ रहे हो, आपने पढ़ा है तो बाकी का जो आपका डाउट है वो आप सपोर्ट पे जाके करो ना, बैंक महापैक और उसका। अभी देख ले यार, अभी टाइम नहीं मिलेगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन कंप्लीट करने का टारगेट है कम से कम, ताकि लोगों के जो एग्जाम है जैसे P I B P S P O mains है, क्लर्क मेंस है, सीबीओ का एग्जाम है, उनको सपोर्ट मिल जाए। ठीक है guys, it's correct answer is small overdraft facility. दोस्तों इसमें स्मॉल ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं होता, आप आधार टू आधार पैसा ट्रांसफर कर सकते हो, कैश विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, कैश डिपॉजिट हो सकता है, बट ओवरड्राफ्ट की कोई वर्ड यहां पे यूज नहीं किया जाता, कोई ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं होता गाइज, ये याद रखिएगा आप लोगों ने यहां पे। जी हाँ, ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं होती आपको। ठीक है, next question, which of the following committees recommended the setting up of ATM? Guys ये क्वेश्चन आज हमारे सीबीओ वाले दोस्त बता देंगे, ताबड़तोड़ तरीके से बताएंगे, फटाफट जवाब दीजिएगा क्योंकि आज ही हम लोगों ने इसको डिस्कस किया है। गाइस आपको जवाब देना है कि इनमें से किस कमिटी के रिकमेंडेशन पे दोस्तों एसबीआई को एटीएम को सेटअप किया गया। एटीएम, जितने भी एटीएम है गाइस, किस कमिटी के रिकमेंडेशन पे सेटअप हुए हैं? Malhotra committee, Narasimhan committee, Rangarajan committee, Urjit R Patel. दोस्तों समझिएगा, मल्होत्रा कमिटी के रिकमेंडेशन पे बैंक इंश्योरेंस लॉन्च किया गया था। बैंक इंश्योरेंस किस कमिटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? Malhotra committee. Guys Narasimhan committee के रिकमेंडेशन पे लाया गया। RRB banking reform guys, banking reform. और दोस्तों सेबी ने अपना काम करना स्टार्ट किया था 1992 में नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे। गाइस रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे क्या हुआ था? तो गाइस आपको याद रखना है, ऐसे याद रखना है, रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे एटीएम लाया गया था। क्या लाया गया था? एटीएम लाया गया था। और दोस्तों एक चीज और याद रखना, फाइनेंशियल इंक्लूजन लाया गया था, फाइनेंशियल इंक्लूजन लाया गया था। और उर्जित आर पटेल के रिकमेंडेशन पे क्या लाया गया था? तो गाइस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी लाई गई थी, एमपीसी लाई गई थी। तो गाइस ये सारी कमिटीज आपको याद रखना है, ठीक है। तो रंगराजन कमेटी, गाइस यहां पर आंसर क्या होगा? रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे किसको लाया गया था दोस्तों? एटीएम को लाया गया था। क्लियर है गाइस? एटीएम और फाइनेंशियल इंक्लूजन यानी कि वित्तीय समावेशन, ये याद रखिएगा आप सभी लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये guys, with which of the following is SARFAESI Act 2002 related? दोस्तों सरफाइसी एक्ट 2002 से इनमें से कौन संबंधित है और समय शुरू होता है अब।
अगर हम अभी चले जाएंगे बैंक बोर्ड पर पढ़ाने मेरे भाई, तो हम तो बीमार हैं ही, कई मेरे साथ और लोग बीमार हो जाएंगे, ठीक है, तो इसीलिए हम नहीं जा रहे। पहले आपकी बोर्ड पर ही क्लास होती थी, अभी तबीयत नहीं सही है, ठीक है, इसलिए हम घर से क्लास ले रहे हैं, ठीक है, ताकि लोग प्रॉब्लम ना आए, नहीं तो आपको और क्लास प्रॉब्लम में आ जाएंगे और क्लासेस आप घर से ही देखोगे फिर। गाइस समय समाप्त हो गया, इसका क्या आंसर होगा guys? SARFAESI act, securitisation and reconstruction of financial asset, enforcement and security interest act. Guys क्या होगा? फिक्सेशन ऑफ इंटरेस्ट रेट जी नहीं, रेगुलेशन ऑफ फॉरेन एक्सचेंज जी नहीं, रिकवरी ऑफ बैड लोन जी हाँ दोस्तों, ये आपको याद ना, option C is the correct answer. सबके आंसर करेक्ट आ रहे हैं यहाँ पे। Well done guys, very good, बहुत अच्छी बात है, सबके आंसर करेक्ट है। Recovery of bad loans guys, recovery of bad loans, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा, ये क्वेश्चन क्या है, ठीक है guys, what is the lending borrowing period in case of call money? And guys time start now. Call money के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे गाइस, कॉल मनी के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे। तो गाइस आपको यहां पे जवाब देना है क्या कि कॉल मनी के मामले में टेन्योर क्या होती है, कॉल मनी का टेन्योर क्या होता है? One day, two day to fourteen days, two days या फिर फोर्टीन डेज गाइस, या फिर none of the above guys. फटाफट जवाब दीजिएगा। और एग्जैक्टली दोस्तों याद करना, जीरो, जीरो से one day it's known as call money, two days to fourteen days guys किस नाम से जाना जाएगा? Notice money. And guys fifteen days to three sixty four days किस नाम से जाना जाएगा गाइस? Term money. तो यहां पर किसके बारे में पूछा गया? Call money. तो गाइस आपको याद करना है call money one day guys, it's correct answer is option A, ठीक है guys, option A is the correct answer. Next question को मूव करते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या रहा? तो दोस्तों क्वेश्चन ये है, negotiable instrument act NI act was enacted in which year? दोस्तों पराक्रम लिखित अधिनियम, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट गाइस, इसका जवाब दीजिएगा फटाफट। और दोस्तों आपको बता दें जो हमारे यहां की बैंकिंग हॉलीडेज है गाइस, बैंकिंग हॉलीडेज है दोस्तों, बैंकिंग हॉलीडेज है जो आपको याद रखना है, बैंकिंग हॉलीडेज किस एक्ट में मेंशन किया जाता है? तो दोस्तों वो यही एक्ट है आपका, ठीक है, एनआई एक्ट में ही मेंशन किया जाता है हमारा बैंकिंग हॉलीडेज। बोलो जवाब दीजिएगा। और समय समाप्त हो गया और कुछ बैंकिंग एस्पिरेंट बोल रहे हैं उन्नीस सौ ग्यारह और कुछ लोग का जवाब बिल्कुल सटीक आ रहा है और कुछ लोग गड़बड़ जा रहे हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है इसका करेक्ट आंसर होगा अठारह सौ इक्यासी, eighteen eighty one. Option C is the correct answer guys, option C is the correct answer. जो बैंकों की जो छुट्टियां होती हैं, बैंकों में जो हॉलीडेज होते हैं गाइस, वो अठारह सौ इक्यासी में ही आते हैं गाइस, ये ध्यान रखना, इसी एक्ट में मेंशन किए जाते हैं। जी हाँ, आप लोगों के कई बार क्वेश्चन रिपीटेड है, ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर guys, RTGS was introduced in India in which year? और समय शुरू होता है अब गाइस।
Real time guys, real time gross settlement. दोस्तों रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट अगर हम इसकी बात करें तो guys real time gross settlement की बात करें तो आपको जवाब देना है RTGS was introduced in India in which year. और गाइस एनईएफटी ये भी आपने नाम सुना होगा, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, तो ये आया था 2005 में। और गाइस आरटीजीएस किस ईयर में आया था? तो दोस्तों आपको याद ना 2004 में। याद रखिएगा गाइस 2004 में आया था आरटीजीएस और एनईएफटी आया था 2005 में, ये ध्यान रखना। दोस्तों एक क्वेश्चन और याद रखना आप लोगों ने, आरटीजीएस और एनईएफटी और ईसीएस ये किसके द्वारा लाए जाते हैं? तो दोस्तों ये तीनों आरबीआई के द्वारा संचालित होते हैं, याद रखिएगा। ये किसके द्वारा संचालित, किसके द्वारा रेगुलेट होते हैं? तो गाइस आरबीआई के द्वारा। बाकी का जो चीजें हैं जो हमारे यहाँ लाइक यूपीआई, भीम, ये सब तो आ जाता है हमारा एनपीसीआई के अंडर में। तो साथियों आपको ये याद रखना है, आरटीजीएस, एनईएफटी और ईसीएस, ये सारी बातें आपको याद रखनी है। बोलो क्लियर है? हाँ या ना? समझ में आ रही है सारी बातें? नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा है guys, commercial bank maintain which type of accounts with Reserve Bank of India? Guys time start now. दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा लेवल वाला क्वेश्चन है, जो हमारे बैंकर दोस्त हैं वो फटाफट जवाब दे दें, जल्दी जल्दी जवाब दे दें कि भैया कॉमर्शियल बैंक जब आरबीआई के पास कोई अकाउंट मेंटेन करता है तो बाबू कौन सा अकाउंट मेंटेन करता है? Saving account, current account, RD account, they can not maintain account with RBI, या फिर none of the above. Guys फटाफट जवाब दीजिएगा। और guys exactly its correct answer is आपका होगा current account. Option B is the correct answer. कौन से अकाउंट ये मेंटेन करेंगे? तो गाइस करंट अकाउंट मेंटेन करेंगे दोस्तों। आरबीआई के पास कौन? तो सारे कॉमर्शियल बैंक। दोस्तों एक चीज और, एक और अकाउंट होता है एसडीजी, ठीक है, एस, सॉरी एसजीएल अकाउंट। एक अकाउंट और होता है जिसका नाम होता है एसजीएल। कौन सा अकाउंट होता है वो? एसजीएल। आपके लिए जवाब कमेंट में बताना है कि एसजीएल का पूरा नाम क्या है। गाइस एसजीएल अकाउंट का पूरा नाम क्या है ये आपको बताना है, ठीक है, कोई भी बैंक जो मेंटेन करता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the money app of RBI serve what purpose? Guys RBI serve करती है, द आरबीआई का मनी ऐप किस उद्देश्य की पूर्ति करता है? समय शुरू होता है अब, फटाफट जवाब दीजिएगा। एक अकाउंट और होता है SGL account, subsidiary general ledger, exactly crack exam, well done, very good, बहुत अच्छी बात है। एक होता है SGL account, subsidiary general ledger account. Guys याद रखना, सब्सिडरी जनरल लेजर अकाउंट, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। और तुषार भाई जो आ, अनूप, अनूप बोल रहे हैं special drawing rights, special drawing rights मेरे भाई ये आईएमएफ की मुद्रा है, यहां पे कोई वर्ड ही नहीं होगा इसका, ठीक है, और दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? To aid visually impaired person to identify the denomination of Indian bank note. Guys जो अंधे लोग होते हैं हमारे, उनके लिए, उनके लिए क्या है, उनको आसानी से नोट के डिनोमिनेशन को पहचान सके, इसलिए आरबीआई ने एक मनी ऐप लॉन्च किया था। मनी का पूरा नाम है गाइस मोबाइल एडेड, ऐसे आतना, mobile aided note identifier. Guys mobile aided note identifier, guys ये याद रखना, इसका पूरा नाम है मनी ऐप का, mobile aided note identifier. Next question की मूव करते हैं दोस्तों। Guys World Bank was formed in which city, sorry in which year, sorry not city, it's in which year. विश्व बैंक का गठन किस वर्ष किया गया था दोस्तों? एंड टाइम स्टार्ट नाउ, फटाफट जवाब दीजिएगा guys. World Bank was formed in which year? दोस्तों वर्ल्ड बैंक लाया गया था ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशन पे। गाइस ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशन पे, कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशन पे किस ईयर में? तो दोस्तों आपको याद करना 1944 में, 1944 में। गाइस याद करना 1944 में लाया गया था वर्ल्ड बैंक। ये ध्यान रखना, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ को ट्विन सिस्टर कहा जाता है। हमने आपको बताया होगा, हमेशा क्लासेस में अपडेट करते रहते होंगे। गाइस वर्ल्ड बैंक के हेड कौन है? डेविड मालपास। कौन है? डेविड मालपास। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, वर्ल्ड बैंक ग्रुप के बारे में पूछा जाता है, वर्ल्ड बैंक ग्रुप में कितने सदस्य होते हैं? तो साथियों आपको याद रखना है वर्ल्ड बैंक ग्रुप में 5 सदस्य होते हैं, जिनका नाम है आईबीआरडी, एक नाम है आईडीए, ठीक है, एक नाम आएगा आईएफसी, एक नाम आएगा दोस्तों जिसका नाम क्या होगा मीगा, और एक नाम आएगा मेरे साथियों जिसका नाम है आईसीएसआईडी। तो गाइज ये वर्ल्ड बैंक के 5 मेंबर हैं, ये याद रखना है। भाई शेयर करो यार, ठीक है, फटाफट सेशन को शेयर करके सिक्स हंड्रेड फाइव, सिक्स हंड्रेड के पार लेके जाओ, ठीक है, सब लोग फटाफट जल्दी जल्दी। गाइज ये याद रखना IBRD, IDA, IFC, MIGA and ICSID, ठीक है गाइज, ये याद रखना आप लोगों ने यहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। गाइज अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए क्या क्या world bank, world bank group का मेंबर आईएमएफ है, तो जी नहीं, आईएमएफ नहीं है इसका मेंबर, ये याद रखना। अगर आपसे पूछा जाए कि क्या सबसे पहले मसाला बॉन्ड किसने लाया था इंडिया में, तो दोस्तों आपको बता दें मसाला बॉन्ड लॉन्च करने वाला इंडिया का सबसे, इंडिया के लिए, इंडिया के लिए सबसे पहली बॉडी थी आईएफसी, ठीक है, आईएफसी जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप का एक हिस्सा है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is not a stage of money laundering? Guys money laundering का इनमें से कौन सा स्टेज नहीं है? तो मेरे दोस्तों आपको बता दें इसके 3 स्टेज होते हैं। आप गलत तरीके से पैसा कमाए हो तो आप इस पैसे को क्या करोगे, अगर एसबीआई के पास देते हो, जमा करते हो, एसबीआई पैसे के लालच में ले लेगा, इसको बोला जाएगा प्लेसमेंट। एसबीआई इसी पैसे को लेके किसी फॉरेन बैंक को दे देगी आरबीआई से बचने के लिए, इसी को बोला जाएगा लेयरिंग। क्या बोला जाएगा? लेयरिंग। और फॉरेन बैंक इसी पैसे को लेके रियल एस्टेट के इन्वेस्टर्स को दे देगा बाहर में, विदेशों में, यानी जो अपने यहां पे लोगों को है।
ठीक है, तो गाइस आपको याद करना इसका नाम आएगा क्या, इंटीग्रेशन। क्या नाम आएगा, इंटीग्रेशन। तो गाइस प्लेसमेंट लेयरिंग, लेयरिंग है, प्लेसमेंट है, इंटीग्रेशन है, कौन सा नहीं है? और यहां पे पूछा इज नॉट अ मेंबर, तो option B is the correct answer guys, ये आपको याद रखना है। वेल डन साथियों, वेरी वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, लगे रहो लगे रहो, सुपर। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। गाइस एक चीज और बता दें आप सभी को कि आप सभी को सेबी का बैच स्टार्ट हो रहा है गाइस कल से, तो दोस्तों आप वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के बैच में एनरोल करा सकते हो। दोस्तों कल भी डबल वैलिडिटी है, बैंक महापैक प्लस को एनरोल करा सकते हो आप लोग, ठीक है। अगला question, what is the guys, what is the maximum compensation under the ombudsman scheme for digital transaction? And guys time start now. दोस्तों डिजिटल ट्रांजैक्शन का गाइस, डिजिटल ट्रांजैक्शन लेन देन के लिए, डिजिटल लेन देन के लिए लोकपाल योजना के तहत अधिकतम मुआवजा क्या है? गाइस अधिकतम मुआवजा क्या है? जी हाँ, अनस्टॉपेबल एग्जैक्टली। यूएई दोस्तों मनी लॉन्ड्रिंग कोर्ट लगाने जा रहा है ताकि मनी लॉन्ड्रिंग को कब कर सके, ठीक है, रोक सके उसको, जो मनी लॉन्ड्रिंग होता है उसको रोका जा सके। और अमन भाई का जवाब आ गया यहां पे दस लाख। बाकी के दो दोस्त हैं हमारे जवाब दे रहे हैं। गाइस याद रखिएगा डिजिटल, डिजिटल ट्रांजैक्शन के लिए अम्बर्समेंट क्या है, अम्बर्समेंट स्कीम में कितना अमाउंट है, ठीक है। तो गाइस आपको याद रखना ten lakh plus one lakh guys agony, mental agony के केस में यानी हरासमेंट के केस में एक लाख रुपए, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद रखना है टेन लाख रुपीस, दोस्तों याद रखना है टेन लाख रुपीस, ये याद रखना है डिजिटल ट्रांजैक्शन के केस में मुआवजा जो दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दोस्तों guys, which of the following payment facility is not available on 24 into 7 basis? दोस्तों इनमें से कौन सी फैसिलिटी 24 घंटे सातों दिन अवेलेबल नहीं है और समय शुरू होता है अब, फटाफट जवाब दीजिएगा। नहीं है पूछा है तो क्वेश्चन भी थोड़ा अटपटा है, ऑप्शन, ऑप्शन को थोड़ा ध्यान से सोच के देना है आंसर। कौन सा चौबीसों घंटे सातों दिन नहीं है, फटाफट जवाब दीजिएगा जल्दी जल्दी। एग्जैक्टली, यहां पर होगा ऑल और अवेलेबल, क्योंकि सभी, सभी चौबीसों घंटे सातों दिन है दोस्तों। एनईएफटी 2019, आरटीजीएस 2020, आईएमपीएस पहले से था, यूपीआई पहले से था, इन सबको क्या कर दिया गया 24, ऐसे लिखा जाता है 24 into seven into three sixty five days. Guys ये याद रखना, आप ऐसे भी लिख सकते हो, गलत नहीं होगा। All available, all are available 24 into 7 guys, ये याद रखिएगा आप सभी लोग, ठीक है। अगला question, saving account and current account normally called. Guys इसका जवाब दे दो, इसको हमें बोलने की आवश्यकता तो है नहीं, आपको पता ही होगा दोस्तों, हम लोग हमेशा से बात करते हैं इसके लिए, तो फटाफट जवाब दो गाइस। बचत खाता और चालू खाता सामान्यतः कहा जाता है इनमें से किस नाम से? Term deposit, demand deposit, time deposit, withdrawal account या none of the above. Guys फटाफट जवाब दीजिएगा दोस्तों, जल्दी जल्दी जवाब देना।
Saving account and current account normally called, guys normally इनमें से कहे जाते हैं किस नाम से? और जी हां दोस्तों, डिमांड डिपॉजिट के नाम से जाना जाता है। ऐसा अकाउंट जो हमारी नीड, हमारी आवश्यकता पर हमें पैसा दे दे, दोस्तों वो कौन है? रात में दो बजे पैसे की जरूरत पड़ती है, हम एटीएम एटीएम लेके चल जाते हैं। करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट, गाइस याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, What is the minimum age to open saving account? Guys बचत खाता खोलने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? And time start now. Guys 21 साल, 15 साल, 10 साल, 18 साल या फिर none of the above. Guys जवाब दीजिएगा, what is the minimum age to open saving account? Guys बचत खाता खोलने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? 21 साल, 15 साल, 10 साल, 18 साल या फिर नन ऑफ द अबव। साथियों जवाब दीजिएगा। और जी हां दोस्तों, it's correct answer is guys क्या होगा? 10 इयर्स। दोस्तों 10 इयर्स, ये याद रखना, मिनिमम 10 इयर्स। भले से उसके अकाउंट में माइनर वर्ड यूज कर लिया जाए साथियों, लेकिन आपको याद रखना है 10 साल मिनिमम है, 18 साल मत टिक करना आप लोग गलत होगा, इट्स 10 इयर्स एक्चुअली, याद रखिएगा। अगला question, on which basis guys, on which basis bank calculate interest amount on saving deposit account? Guys किस आधार पर बैंक बचत खाते पर ब्याज राशि की गणना करता है? और समय शुरू होता है अब। गाइस जवाब दीजिएगा, किस आधार पर बैंक जमा खाते पर ब्याज राशि की गणना करता है? Weekly basis, monthly basis, daily basis, quarterly basis या फिर none of the above. Guys जवाब दीजिएगा। दोस्तों किस बेसिस पर बैंक इंटरेस्ट कैलकुलेट करता है? हमारे जो सेविंग अकाउंट है इस पर इंटरेस्ट कैलकुलेट करता है किस बेसिस पर बैंक? और गाइज यहां पे बहुत सारे लोगों को यहां पर मिथ होगा, बहुत सारे लोग गड़बड़ हो रहे होंगे, बट गाइज एग्जैक्टली, और एक तरफ से एक तरफ तक कमेंट अभी मेरे को सही दिख रहा है, और जी हां दोस्तों वो है आपका डेली बेसिस। क्या होगा साथियों? डेली बेसिस। जितने दिन आप, आपको समझ लो, जितने दिन आप बैंक में पैसा रखते हो उसी के हिसाब से बैंक इंटरेस्ट चार्ज करता है आपका। याद रखिएगा, बैंक इंटरेस्ट चार्ज करता है उसी के हिसाब से जितना दिन आपने पैसा रखा है। भले से उसको क्रेडिट अलग बैंक अलग अलग करे, कुछ बैंक एक महीने पर, कुछ बैंक तीन महीने पर, कुछ बैंक छह महीने पर, ऐसे ऐसे करते हैं। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है यहां पर। अगला question, what is the minimum period in fixed deposit account? आप लोग एफडी कराते हो ना गाइस, आप लोग एफडी कराते हो ना, ठीक है। तो गाइस आपको आंसर बताना है कि एफडी का मिनिमम पीरियड क्या है और एफडी का मिनिमम अमाउंट क्या है, आपको बताना है। कम से कम कितने रुपए का आप एफडी करा सकते हो दोस्तों, कम से कम कितने रुपए का आप एफडी करा सकते हो, कोई बताएगा मेरे को?
ठीक है भैया, कम से कम कितने रुपए का एफडी गाइस, कम से कम कितने रुपए का एफडी करा सकते हो? जवाब दो गाइस फटाफट जल्दी जल्दी। Exactly exactly. और मिनिमम एक हजार रुपए का हम एफडी करा सकते हैं और कम से कम इसका टेन्योर क्या है, सात दिन। और मैक्सिमम दोस्तों याद रखिएगा मैक्सिमम दस साल है और minimum is guys seven days. याद रखना minimum is seven days and guys maximum is ten years. ये याद रखना, इस ड्यूरेशन को याद रखना है आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which option not belong to the primary function of bank? Guys time start now. Guys फटाफट जवाब दीजिएगा, समय शुरू हो गया अब। इनमें से कौन सा कार्य बैंक के प्राइमरी फंक्शन से संबंधित नहीं है? गाइस इनमें से कौन सा फंक्शन बैंक के प्राइमरी फंक्शन से संबंधित नहीं है? गाइस प्राइमरी में दो फंक्शन आते हैं, एक्सेप्ट डिपॉजिट और ग्रांट लोन। दूसरा आएगा ग्रांट लोन। तो गाइज लोन और डिपॉजिट से छोड़ के जो भी काम आएगा वो सेकेंडरी में फेंक देंगे हम लोग। सेविंग अकाउंट डिपॉजिट में आ जाएगा, करंट अकाउंट डिपॉजिट में आ जाएगा, एजुकेशन लोन लोन में आ जाएगा, बचा क्या? Debit card. Guys option D is the correct answer. बोलो क्लियर है? बोलो हाँ या ना? ये क्लियर है या नहीं? भाई सीधा सीधा फंडा जवाब दो। बहुत बेसिक क्वेश्चन है यार, पहला क्लास होगा। अगर banking awareness आप ज्वाइन करते हो सबसे पहला क्लास होगा और बेसिक क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए यार, इससे बेसिक कुछ हो नहीं सकता शायद। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। क्वेश्चन ये है guys, choose wrong option related to secondary function of bank. Guys bank के द्वितीयक फंक्शन यानी द्वितीयक कार्य से गलत विकल्प को चुनना है, इनमें कौन सा सेकेंडरी फंक्शन नहीं है। अब देखो प्राइमरी नहीं पढ़ना है, अब आपको सेकेंडरी के बारे में चेक करना है। तो गाइस फटाफट जवाब दो। Agencies work, guys secondary function को बता दें हम, एक फंक्शन होता है एजेंसी फंक्शन और एक होता है दोस्तों यूटिलिटी फंक्शन। ठीक है, एजेंसी फंक्शन तो हमारा आ जाएगा प्राइमरी में, चलो यूटिलिटी फंक्शन में आएगा लॉकर फैसिलिटी, ये भी आ जाएगा। मॉर्गेज आएगा लोन में, मॉर्गेज आएगा लोन में, और लोन किसमें होता है गाइस, लोन किसमें होता है? तो दोस्तों आपको याद ना, लोन आ जाएगा प्राइमरी फंक्शन में। तो guys option C is the correct answer. भाई transfer of funds, guys transfer of funds agency function में आएगा, transfer of funds agency function में आएगा। यहां पर आ जाएगा मॉर्गेज। मॉर्गेज मतलब क्या, आपने सुना होगा, हम लोग ऐसे बोलते हैं ना, हम प्लेज कर दिए हैं, मॉर्गेज कर दिए हैं। ये इंटरव्यू का क्वेश्चन होता है, what is the difference between pledge and mortgage, कभी भी आपसे पूछा जाए तो भैया प्लेज मतलब क्या, जैसा लोन, अगर ऐसा लोन हमने बैंक से लिया, उसके बिहाफ पर कोई मूवेबल एसेट रखा बैंक के पास, तो भाई उसको हम बोलेंगे प्लेज किया हमने। और दोस्तों मॉर्गेज में वर्ड क्या यूज किया जाएगा, मॉर्गेज के लिए आपको याद रखना है, जब हमने बैंक से लोन लिया और कोई इमूवेबल एसेट बैंक के पास रखा तो हमने बैंक को क्या किया है, मॉर्गेज किया। जैसे होम लोन, होम यानी घर, लैंड जिसको एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकते, और मूवेबल में जैसे ज्वेलरी जिसको एक जगह से दूसरी जगह मूव किया जा सकता है, ये याद रखना आप लोगों ने। अगला क्वेश्चन, दोस्तों for using the safe deposit locker, guys agency मतलब ऐसे जोगिंदर सर, एजेंसी मतलब क्या कि एजेंट का जो काम करे बैंक और उसके द्वारा जो फंक्शन किया जाए उसको एजेंसी फंक्शन करते हैं। एजेंसी मतलब एजेंट वाला काम जो बैंक करता है, हमारे बिहाफ पे कोई काम करे वो एजेंसी फंक्शन कहा जाएगा बैंक का, ठीक है। Guys for using and safe deposit locker facilities the bank customer pays, bank customer pay करता है दोस्तों, जवाब दीजिएगा। सुरक्षित जमा लॉकर सुविधाओं का उपयोग करने के लिए बैंक ग्राहक भुगतान करता है। Commission on locker, commission of locker, interest on locker, rent on locker, exchange on locker या फिर none of the above guys, जवाब दीजिएगा। और दोस्तों यहां पे सबके करेक्ट आंसर आ रहे हैं, वेल डन गाइस, सुपर, एकदम दहाड़ दिया आप लोगों ने। Exactly guys, it's correct answer is rent on locker. आप लोग रेंट पे करते हो लॉकर पर, ना कि कमीशन, ना कि आप इंटरेस्ट देते हो। याद रखना rent on locker guys, rent on locker, ये याद रखना दोस्तों। भाई एक बार सेशन को शेयर कर लो यार, जहां जहां जिस जिस ग्रुप में हो आप फटाफट सेशन को शेयर कर लो। धर्म प्रकाश सर, महादेव भैया, हर हर महादेव। अगला अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा ये, and time start now. The first company to get RBI's permission to open white label ATM is, guys white label ATM खोलने के लिए आरबीआई की अनुमति प्राप्त करने वाली पहली कंपनी है, ठीक है गाइस। सबसे पहला कंपनी कौन है जिसने जिसने दोस्तों व्हाइट लेबल एटीएम स्टार्ट किया था इंडिया में? व्हाइट लेबल एटीएम जो कह सकते हो जो एनबीएफसी के द्वारा स्टार्ट होता है, और वो दोस्तों वो है आपका answer A, Tata communication payment limited, Tata Indi cash. Guys याद रखिएगा टाटा इंडी कैश ने सबसे पहली बारी व्हाइट लेबल एटीएम ओपन किया था इंडिया में guys. White label ATM Tata Indi cash ने किया था दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा आप लोगों ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है which of the following facility is available at white label ATM. ये सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, याद रखिएगा। एंड टाइम स्टार्ट नाउ। दोस्तों व्हाइट लेबल एटीएम में निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा उपलब्ध है? गाइस व्हाइट लेबल एटीएम में इनमें से कौन सी फैसिलिटी उपलब्ध है, अवेलेबल है? Cash deposit, regular bill payment, purchase of reload voucher of mobiles या फिर पिन चेंज। गाइस जवाब दीजिएगा। Shalini Chhabra ma'am, what what is white label? Ma'am ऐसा एटीएम जो एनबीएफसी के द्वारा लगाया जाए, यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के द्वारा लगाया जाए, ऐसे एटीएम को हम एनबीएफसी यानी कि व्हाइट लेबल एटीएम बोलते हैं। एटीएम हमारे आठ प्रकार के होते हैं। <coughs> सॉरी, ठीक है, एटीएम हमारे आठ प्रकार के होते हैं, जिसमें आपका नाम आता है बहुत सारे green label, pink label, white label, brown label, orange label, yellow label, बहुत सारे अलग अलग हैं। आपने शायद क्लास नहीं किया है बेसिक से, ठीक है, कोई नहीं, आपको भी हम बताएंगे अभी बेसिक से क्लास फिर से चलेगा। और गाइस इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। कैसे गाइस आपको बता दें, reload voucher of mobile, mobile का वाउचर वगैरह कुछ नहीं करते कोई सभी, तो गाइस ये आपको याद करना, ये ऑप्शन आपका सही होगा।
ऑप्शन गाइस ये याद रखना, यहाँ पे इज अवेलेबल, यहाँ पे सॉरी अवेलेबल पूछा है ना, कौन सा अवेलेबल है गाइस, कौन सा अवेलेबल है आपको, सॉरी सॉरी यहाँ पे अवेलेबल के बारे में पूछा है ना, अवेलेबल है तो दोस्तों यहाँ पे option D, D is the correct answer guys. Pin change कर सकते हो आप, बस केवल और केवल पिन चेंज कर सकते हो आप, ये याद रखना है, ठीक है, केवल केवल पिन चेंज कर सकते हो दोस्तों, आपको याद रखना है, ठीक है, केवल पिन चेंज कर सकते हो व्हाइट लेबल एटीएम, सॉरी हमने ध्यान नहीं दिया, ठीक है, ये सब, ये सब आपका कुछ नहीं होता, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन दोस्तों, a non banking financial company is company registered under the, दोस्तों एक गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी किसके तहत पंजीकृत कंपनी है? आरबीआई एक्ट 1934, कंपनीज एक्ट 1956, एनबीएफसी एक्ट 1956, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज रेगुलेशंस 1913। गाइस आप फटाफट जवाब दीजिएगा इसका आंसर क्या होने वाला है। A non banking financial company is a company registered under the, किसके अंडर में रजिस्टर्ड होता है दोस्तों, जवाब दीजिएगा, ठीक है, किसके अंडर में। और दोस्तों समय शुरू होता है अब, और समय इनफैक्ट आप सभी को पता होगा, सुनिएगा, एनबीएफसी रजिस्टर्ड होता है दोस्तों कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर में। किसके अंडर में साथियों? कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर में रजिस्टर्ड होता है एनबीएफसी। गाइस याद रखना, एनबीएफसी कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर में रजिस्टर्ड होता है, ये ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला question, which, uh, which of the following is false about NBFC? दोस्तों इनमें से कौन सा कथन गलत है एनबीएफसी के लिए? एंड टाइम स्टार्ट नाउ, सोच के जवाब देना दोस्तों। योगेश भाई, बैंक के एग्जाम में banking awareness 6 से 7 मार्क्स के आते हैं, नॉर्मल स्टैटिक बैंकिंग, बाकी का करंट। अभी आपका ऐसा एक दिन करंट बैंकिंग भी लेके आएंगे एग्जाम से पहले, अगर तबीयत सही रही तो आपका एक दिन करंट बैंकिंग भी लेके आएंगे, आपसे अपडेट करेंगे ऐसे। जी हाँ, ये पढ़ाया था संध्या मैम, ऑफ कोर्स पढ़ाया होगा मैंने, अगर आप क्लास कर रहे होंगे तो आपने देखा होगा। गाइस ये याद रखना, NBFC can not accept demand deposit, जी हाँ ये सही है, यहां पे फॉल्स के बारे में बताना है। NBFC do not part of the payment and settlement system, can not issue cheque drawn itself, जी हाँ एनबीएफसी कभी चेक इशू नहीं कर सकता। Deposit NBFC insurance facility of deposit insurance credit guys is not available to depositors of NBFC, जी हाँ ये भी सही है। NBFC can not undertake insurance business, guys ये कर सकता है, ये याद रखना एनबीएफसी, एनबीएफसी इंश्योरेंस बिजनेस कर सकता है गाइस, अंडरटेक कर सकता है, ये याद रखना है दोस्तों। एनबीएफसी कैन नॉट, यहां पे कैन नॉट वर्ड है, ठीक है, तो दोस्तों यहां पे NBFC can undertake insurance business होना चाहिए, कैन नॉट नहीं होना चाहिए, यानी option D is the correct answer, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक है, ये याद रखना दोस्तों आप लोग।
नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं। जी हाँ, option D is the correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों, which of the following does not have any role in regulation of NBFC. दोस्तों इनमें से किसकी कोई भूमिका नहीं होती एनबीएफसी को रेगुलेट करने के लिए। And guys time start now. भाई फटाफट जवाब दो, 10 मिनट और चलेगा और ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग सेशन को अपडेट करना है नहीं आओ। और भाई सेशन को लाइक कर दो ता, यार फटाफट सेशन को लाइक का बटन ठोक दीजिएगा। जी हाँ, फाइनेंस है तो इंश्योरेंस करेगा। एनबीएफसी का एग्जांपल है ऑनर सर, जैसे Muthoot finance, Muthoot finance, Tata Indicash, Bajaj Finserv, Casper micro credit, बहुत सारे नाम है गाइस। और इट्स करेक्ट आंसर किसका नहीं हो गाइस, यहां पे क्या हुआ है, does not have any role in regulation of NBFC. तो गाइस किसका नहीं होता, तो आरबीआई का होता है, सिडबी गाइस इसमें इसका रोल नहीं होता, सिडबी का रोल नहीं होता guys. Option C is the correct answer. SIDBI का कोई रोल नहीं होता इसके रेगुलेशन में, याद रखिएगा। एनएचबी का हो जाएगा, जैसे आपने देखा होगा कुछ हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज होती हैं एनबीएफसी, तो हाउसिंग के लिए एनएचबी है तो आपका आएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तो करता ही है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स करता ही है। किसका रोल नहीं होता, तो सिडबी का रोल नहीं होता गाइस। ये आपका किसका क्वेश्चन है, आईबीपीएस एसओ लॉ ऑफिसर का क्वेश्चन रहा है ये, ये याद रखिएगा आप सभी लोग, ठीक है। यहां लॉ ऑफिसर का ही क्वेश्चन रहा है ये वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। अब क्वेश्चन पेमेंट बैंक से गाइस, क्वेश्चन पेमेंट बैंक से, ठीक है। Payment bank can apply for conversion to small finance bank after how many years of operations. Guys भुगतान बैंक कितने वर्षों के संचालन के बाद लघु वित्त बैंक में परिवर्तित करने के लिए आवेदन कर सकता है guys? And time start now, फटाफट जवाब दीजिएगा। Payment bank can apply for conversion to small finance bank guys कितने साल के बाद, ठीक है, फटाफट जवाब दीजिएगा। भुगतान बैंक कितने वर्षों के संचालन के बाद लघु वित्त बैंक में परिवर्तन के लिए आवेदन कर सकता है? तो गाइस अगर कोई भी पेमेंट बैंक है, जैसे पेटीएम है, पेटीएम अभी काम कर रहा है, अगर इसने पांच साल काम कर लिया, सपोज that कर लिया है अभी तक पांच साल इसने काम कर लिया, तो पांच साल काम करने के बाद अभी किसके लिए अप्लाई कर सकता है? स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए। तो गाइज आपको याद रखना है, अगर कोई, अगर कोई, मेरी बात गौर कीजिएगा, अगर कोई, अगर कोई बैंक, ऐसे याद रखना, अगर कोई बंदा स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए लाइसेंस लेने जाता है तो बेसिक से, बेसिक यानी इनिशियली लाइसेंस लेता है। सपोज that वो अभी आया और तुरंत लाइसेंस लेने के लिए गया, तो उसके लिए उसको कितने साल का अनुभव होना चाहिए? दस साल का। लेकिन अगर वो पेटीएम पेमेंट बैंक के तौर पर काम कर चुका है तो दोस्तों उसको कितने साल का अनुभव होना चाहिए? पांच साल का। दोस्तों स्मॉल फाइनेंस बैंक किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? उषा थोराट। और पेमेंट बैंक किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे? Nachiket Mor committee, Nachiket Mor committee. ये याद रखिएगा आप लोगों ने, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Guys, what is the maximum balance which a customer of a payments bank may hold in his her account at the end of the day? दोस्तों एक पेमेंट बैंक अपने ग्राहक ने, सपोज दैट आपने एयरटेल पेमेंट बैंक को, ठीक है, एयरटेल पेमेंट बैंक ने आपने अकाउंट ओपन कराया, तो एंड ऑफ द डे आप मैक्सिमम कितना अमाउंट रख सकते हो अपने बैंक अकाउंट में? किसी भी पेमेंट बैंक गाइस, किसी भी पेमेंट बैंक में अगर आप अकाउंट ओपन कराते हो, पेमेंट बैंक में ऐसे आता, पेमेंट्स बैंक में आप अकाउंट ओपन कराते हो तो मैक्सिमम डिपॉजिट कितना कर सकते हो? गाइस मैक्सिमम डिपॉजिट कितना कर सकते हो आप? जवाब दीजिएगा, मैक्सिमम कितना डिपॉजिट कर सकते हो आप? जी हाँ दोस्तों, 2 लाख। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि अर्लियर कितना था, पहले ये कितना था गाइस, अर्लियर कितना अमाउंट था, तो गाइस अर्लियर 1 लाख रुपीस हुआ करता था, याद रखिएगा। अब इसको बढ़ा के 2 लाख रुपए कर दिया गया मेरे दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। कितना कर दिया गया? 2 लाख रुपए गाइस बढ़ा के कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप, अब बेसिक वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक है, आपको जवाब देना है। The Imperial Bank of India guys, Imperial Bank of India was converted into State Bank of India in which year? Guys Imperial Bank of India को किस वर्ष भारतीय स्टेट बैंक में परिवर्तित किया गया था? एंड टाइम स्टार्ट नाउ, जवाब दीजिएगा दोस्तों। वेल डन। कुछ लोग 1921 बोल रहे हैं, आ, भाई 1921 जिनका आंसर है आप लोग अपडेट कर लो ये चीज, ये 1921 नहीं होगा गाइस। 1921 में तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया ही आया था guys, Imperial Bank of India ही आया था 1921 में, ठीक है। 1955 की बात करें, इसी साल इसको एसबीआई का नाम दिया गया, याद रखिएगा। 1 जुलाई गाइस, 1 जुलाई को इसका नाम, 1 जुलाई 1955 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना। और गाइस 1 जुलाई 2021, याद रखिएगा, 1 जुलाई 2021 को एसबीआई के फाउंडेशन के कितने साल हो गए? 66 ईयर हो गए। कितने साल हो गए? 66 ईयर हो गए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के फाउंडेशन को, ये याद रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना दोस्तों आप लोगों ने। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर guys, under the minimum uh, reserve system, RBI has to keep a minimum reserve of how many rupees as backing while issuing new currency? जब गाइस आरबीआई नोट इशू करने जाता है तो उसके बदले में कितने रुपए का रिजर्व रखता है अपने पास? भैया फटाफट जवाब दे दो, इससे बेसिक क्वेश्चन तो हमें नहीं लगता कुछ होगा। जी हाँ चिंतन वोरा सर, गोरेवाला कमेटी। गाइस याद रखिएगा, अभी हम आपको बेसिक टू एडवांस एक दिन लेके चलेंगे, डोंट वरी गाइस। जिनका भी एग्जाम है वो आप लोग बिल्कुल सटीक आंसर आना चाहिए, गड़बड़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि गाइस ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में 3 या 5 क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है।
गोरेवाला कमेटी ने रिकमेंड किया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को। गाइस, और जो हमारे नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको क्लासेस की लाइव नोटिफिकेशन मिलती रहे बस, ठीक है। और गाइस इसका करेक्ट आंसर होगा 200 करोड़। दोस्तों 200 करोड़ में से मेरे भाई आपको याद रखना है क्या, 200 करोड़ में से आपको याद रखना है 115 करोड़ आपको क्या रखना है, गोल्ड रखना है, और 85 करोड़ आपको क्या रखना है, government security and foreign currency आपको रखना पड़ेगा। इसके बदले में आरबीआई के आरबीआई अपने पास रखेगी इतना रिजर्व, देन गाइस आरबीआई इतना रिजर्व अपने पास रखेगी, देन उसके बाद वो क्या करेगी, उतने ही वैल्यू का गाइस उतने ही वैल्यू का नोट को प्रिंट करेगी आरबीआई, ये याद रखना। सपोज that अगर आरबीआई ने 100 रुपए की वैल्यू का रिजर्व रखा है तो गाइस 100 रुपए के ही वैल्यू का नोट प्रिंट करेगी, ये याद रखिएगा। ये रिजर्व किसके पास रखेगी आरबीआई, खुद के पास रखेगी, ये भी याद रखना आप लोगों ने, ठीक है, ध्यान रखना। Guys ATM setup owned and operated by non banks are called. Guys ऐसे एटीएम, सोमदेव मीना सर, ये क्लास डेली 10 पीएम पर चलती है सर, आपको याद करना सारी ये क्लासेस गाइस 10 पीएम पर डेली चलते हैं, आपको डेली लाइव रहना है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि 2022 में सच में सच में हमें सिलेक्शन लेना है तो मेरे भाई आपको ये मस्ट है, ये क्लास करो आप। आप देखो सारे क्लास इंपॉर्टेंट है आपके लिए, लेकिन गाइस यहां पर भी आपको रात के 10 बजे थोड़ा टाइम और लग जाएगा, लेकिन बट फिर आपको बेड पर बैठ के रहना है और आपको क्लास करना होगा डेली के डेली, तभी आप कुछ कर पाओगे। क्योंकि गाइस बहुत सारी चीजें यहाँ पे अपडेट हो जाएगी, आप कितने पानी में क्लियर हो जाएगा, क्योंकि नए नए क्वेश्चंस आपको डेली मिलते रहेंगे आपको, ठीक है। और गाइस इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, white label ATM. Guys white label ATM अभी हमने आपसे बात किया, नॉन बैंक मतलब एनबीएफसी, जैसे वही है व्हाइट लेवल एटीएम जिसने लगा जो लगाता है, तो आपको याद रखना व्हाइट लेवल एटीएम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा दोस्तों, ये क्वेश्चन क्या है कि who is the appellate authority in case of banking ombudsman scheme. Guys ये क्वेश्चन, अच्छा ओके संध्या मैम, ठीक है गाइस जवाब दीजिएगा, who is the appellate authority in case of banking ombudsman scheme. Guys फटाफट जवाब दीजिएगा। अच्छा धर्म भाई बहुत बहुत बधाई हो मेरे दोस्त, और आप अभी और अच्छे जाओगे। बस सिलेक्शन आप भी देखिएगा ना, जब एक बार सेलेक्ट हो जाता है कहीं पे बंदा तो बहुत सारे अपने आप ऑटोमेटिकली निकलते ही रहते हैं, उनका मतलब एग्जाम्स निकलते ही रहते हैं। जैसे अभी एक विशांत थे, विशांत का भी होगा पीओ में, आरआरबी पीओ में, और बहुत सारे लोग हैं जो भी आते भी हैं यहाँ पे क्लास करने, और बहुत सारे बेचारे ऐसे भी हमारे दोस्त जो point two five, point five से रुक जा रहे हैं। तो उनको हम यही बोलना चाहेंगे, होपलेस नहीं होना है, फाड़ के रख देना है आने वाले एग्जाम्स में।
ये सारा अपना एक्सपीरियंस आने वाले एग्जाम्स में आप क्या करो, एड ऑन करो बस। गाइस इसका होगा deputy general, deputy governor of RBI, जो दोस्तों बैंकिंग अम्बर्समैन, अगर आप अपनी शिकायत करते हो, ठीक है, और वो शिकायत आपका बैंक मैनेजर नहीं सुनता है तो आप शिकायत कर सकते हो अम्बर्समैन में। क्या कर सकते हो, अपनी शिकायत लेके जा सकते हो बैंकिंग अम्बर्समैन में। और बैंकिंग अम्बर्समैन का जो सुपीरियर अथॉरिटी होता है वो कौन होता है मेरे दोस्तों, तो वह होता है डेप्यूटी गवर्नर ऑफ आरबीआई। कौन होता है guys, deputy governor of RBI, ये याद रखना। गाइस आपको बार बार बोल रहे हैं, अगर आप बैंक महापैक ले रखे हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं ले रखा है तो आप वाई तीन सौ सात लगा के आप बैंक महापैक में इनरोल करा सकते हो गाइस। क्यों? क्योंकि अभी अभी डबल वैलिडिटी भी चल रही है, आपको अगर छह महीने का लेते हो तो एक साल का मिलेगा, ये याद रखना आप लोगों ने, ठीक है। और दोस्तों ये इंडिविजुअल सेबी का बैच है जिसमें हम बैंकिंग और करंट अफेयर्स आपके अपडेट कर रहे हैं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो वाई थ्री जीरो सेवन लगा के। और ई एस आई सी का भी बैच आ रहा है गाइस 17 तारीख से, उसमें हम स्टैटिक पूरा ट्रिक के साथ डिस्कस करेंगे, ये याद रखना, ठीक है, आप आ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अब बहुत मजेदार क्वेश्चन आ रहा है। क्वेश्चन क्या है, NABARD was established on the recommendations of. Guys NABARD की स्थापना किसके सिफारिश पर की गई थी, ठीक है, ठीक है संध्या मैम अब कोर्स हो जाएगा, लेकिन आज एक मैराथन जैसा क्लास हो रहा है तो इसलिए हम बहुत ज्यादा कमेंट आप लोगों के ले नहीं पा रहे हैं। आप डेली वाले क्लास देखोगे तो उसमें मैक्सिमम हम कमेंट ही लेते हैं लोगों के, ठीक है। And guys time start now. दोस्तों नाबार्ड किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था मेरे लाल, सबसे ज्यादा क्वेश्चन है, आपको जवाब दें, ये सबसे ज्यादा बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन और आरआरबी का बहुत पेट क्वेश्चन था ये। और दोस्तों याद रखना, Urjit R Patel committee, monetary policy committee, इन्हीं के रिकमेंडेशन पे लाया गया। नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे आरआरबी लाया गया। गाइस नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे आरआरबी लाया गया, ये आपको याद रखना है। और बैंकिंग रिफॉर्म किया गया था और सेबी ने काम करना स्टार्ट किया था। रघुराम राजन कमेटी, कोई इस इनके नाम पे कुछ नहीं आया था। और बचा बी शिवरमन कमेटी। तो गाइस आपका ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए। और दोस्तों याद रखना ये क्राफी कार्ड के क्या है, तो गाइस क्राफी कार्ड के चेयरमैन थे और क्राफी कार्ड के ही रिकमेंडेशन पे नाबार्ड को लाया गया था। या तो ऑप्शन आपका क्राफी कार्ड दिया रहेगा या तो ऑप्शन आपका बी शिवरमन दिया रहेगा, ये याद रखना आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन को चलते हैं और अगला क्वेश्चन आपका रहा ये दोस्तों, financial stability report released by RBI is published. And guys time start now. दोस्तों financial stability report released by RBI is published. दोस्तों आरबीआई द्वारा जारी वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट की पब्लिश किया जाता है कब कब दोस्तों, quarterly, yearly, half yearly, biannually या none of the above. Guys फटाफट जवाब दीजिएगा।
प्रवीण सर कल होगा करंट अफेयर की क्लास सर, करंट अफेयर की क्लास कल लेंगे सर हम, ठीक है। Guys it's correct answer is half yearly. दोस्तों याद रखना आ, ये आरबीआई रिलीज किया जाता है, देखो दो क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज होता है, तो आरबीआई के द्वारा। दोस्तों ये कब कब रिलीज करता है, हाफ ईयरली। तो गाइस ये याद रखना आप लोगों ने, ये दो क्वेश्चन यहां पे कॉमन बन सकता है, यहां पे ये ध्यान रखनी है आपको। Next question guys, Narasimhan committee 2 was formed to suggest some recommend some recommendation for the improvement of which of the following? Guys किसके लिए? And time start now. Narasimhan committee 2 guys, Narasimhan committee 2 आपको ऑप्शन देख के टिक करना है आंसर फटाफट। गाइस नरसिम्हन कमिटी 2 गाइस हम लोग को एक घंटा हो गया पूरा, लगातार एक घंटा, याद रखिएगा। अभी लगभग बचे होंगे कुछ क्वेश्चंस, हम आपसे डिस्कस करेंगे, फिलहाल आपको जवाब देना है इसका। और जी हाँ दोस्तों, इस करेक्ट आंसर इज क्या, बैंकिंग रिफॉर्म प्रोसेस। दोस्तों बैंकिंग रिफॉर्म अभी हम लोगों ने पढ़ा नरसिम्हन कमिटी, तो guys Narasimhan committee banking reforms के लिए आई थी, ये ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। और यहाँ पे याद करना नरसिम्हन 2 आए थे, नरसिम्हन 1 एंड नरसिम्हन 2। तो गाइस नरसिम्हन 2 किसके लिए था, बैंकिंग रिफॉर्म प्रोसेस के लिए था गाइस, ये याद रखना आप सभी लोगों ने, ठीक है। अगला question, One of the major challenges faced by the banking industry is money laundering. Name the act, norms launched by the banks to curb money laundering in general. Guys, आपको इसका जवाब देना है क्या होगा मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए। सृष्टि बेटा वो भी क्लासेस चलेंगी आपकी, बस वेट कर लो, एक दो दिन का टाइम दे दो, मेरे पास बैचेस ज्यादा है, ठीक है, क्लासेस चलते हैं उस टाइम पर, जैसे ही क्लासेस, ठीक है, ओके आजम भाई नोटेड, आपका ये भी व्यथा पूरी कर ली जाएगी, डैम श्योर है। कल वाले सेशन में देखना आपका पक्का डे श्योर होगा। Guys it's correct answer is know your customer norms. Know your customer, अपने ग्राहक को जानो। गाइस अपने ग्राहक को जाने के लिए यानी नो योर कस्टमर में डॉक्यूमेंट कौन कौन से मैंडेटरी होते हैं गाइस, तो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट होता है valid ID proof guys, valid ID proof, ठीक है, valid address proof guys, valid address proof, और आपको याद रखना है हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ये याद रखना, ये तीन चीजें मैंडेटरी होती हैं आपको केवाईसी नॉर्म्स के लिए गाइस, केवाईसी डॉक्यूमेंट के लिए, ये याद रखना। आप लोग कराने जाते हो तो यही सब मांगा जाता है ना आपसे, ठीक है। हाँ exactly Priyanka ma'am, Axis bank 25 lakh का पेनल्टी इसीलिए लगाया गया था। दोस्तों which of the following is fully owned subsidiary of RBI? Guys इनमें से फुल्ली ऑन्ड सब्सिडरी है आरबीआई का कौन? NHB, DICGC, BRBNMPL, all of the above या ओनली बी एंड सी? अभी सेम एक क्वेश्चन शायद हम लोगों ने अपडेट किया आपसे। नेत्रपाल सर वो भी आएगा सर, वो भी आएगा, डोंट वरी गाइस।
हमको लग रहा है स्पीड स्लो हो गई आप लोगों की ना। जी हाँ, और guys exactly it's correct answer क्या होगा? तो दोस्तों याद रखना B and C, only B and C, option E is the correct answer, यानी कि डीआईसीजीसी और बीआरबीएनएमपीएल। ये 100% दोस्तों, ये 100% किसका हो गया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, यानी आरबीआई का इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन को चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों, the facility is not available in BSBDA. Guys ऐसे आतना इसका पूरा नाम basic saving, basic saving bank deposit account, basic saving bank deposit account. Guys इसका आंसर देना आप लोग फटाफट। Deposit amount, withdrawing of cash, ATM card, withdrawal form facility, all of the above facility available. जी हाँ, अनस्टॉपेबल, वेरी गुड, बहुत अच्छे। गाइस जवाब दीजिएगा इसका क्या होने वाला है। Well done, it's correct answer is option E, सभी फैसिलिटी अवेलेबल है बीएसबीडीए में। दोस्तों बीएसबीडीए किसका नाम रखा गया था? नो फ्रिल्स का नाम रखा गया था। नो फ्रिल्स 2005 में आया था, इसी का नाम 2012 में रख दिया गया था बीएसबीडीए, ठीक है, इसी का नाम 2012 में रख दिया गया था बीएसबीडीए। बोलो क्लियर है गाइस, हाँ या ना? ठीक है, तो गाइस आज के लिए बस इतना ही करें, आज के लिए इतना ही करें। गाइस सेशन को लाइक कर दो फटाफट, 600 फटाफट जारी है, बढ़ाओ यार, लाइक तो बढ़ा सकते हो, लाइव नहीं बढ़ा सकते हो, लाइक तो बढ़ा सकते हो बेटू आप सभी लोग। अरे लाइक का बटन ठोक दो यार, एक बार, तीन बार, पांच बार, सात बार, नौ बार, ग्यारह बार, जैसे बार हो, ठीक है, जैसे आपकी श्रद्धा हो, ठीक है। दो बार नहीं करना, तीन चार बार नहीं करना। जी हाँ, टेगल सर, टेगवल सर हम वाराणसी से हैं। तो गाइस आज के लिए फिलहाल इतना ही, आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, ठीक है। एंड uh, बाकी का जो अभी देखते हैं कितना है आपका, अभी कितना बचा हुआ है अभी यार, हम लोग पहुंचे हैं 53 स्लाइड पर। अभिषेक भाई बैंक महापैक और बैंक महा बैंक महापैक और बैंक महापैक प्लस में डिफरेंस यही है मेरे दोस्त, क्या कि आपका बैंक महापैक प्लस में सारी फैसिलिटीज मिलेंगी। प्लस में मतलब आपके लाइक ऑफिसर्स वाले एग्जाम जैसे ग्रेड बी है, RBI Grade ए है, ये सारे जो सेबी ग्रेड ए है, RBI Grade बी है, नाबार्ड है, इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन हो जाएगी आपको, अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं होगी, अलग से कुछ लेने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन अगर नॉर्मल बैंक महापैक लेते हो तो उसमें आपका IBPS, IBPS RRB, SBI, IBPS, SBI PO, यही सब रहेंगे। नॉर्मल नेशनलाइज्ड बैंकों के एग्जाम्स रहेंगे, एनएचबी मिलेगा आपको, बट आपको ऑफिसर्स रैंक के एग्जाम्स नहीं मिलेंगे उसमें, ठीक है। और ऑफिसर्स रैंक वाला बैंक महापैक प्लस में ही मिलेगा। तो आप गाइस गो थ्रू कर, यानी कि एक बार विजिट कर सकते हो बैंक महापैक प्लस को। और गाइस अभी डबल वैलिडिटी भी चल रही है और वाई थ्री जीरो सेवन आप कोड लगा के ग्रैब कर सकते हो। और गाइस जो जो कल आज क्लास ले लिया होगा और या लोगे आप, कल हमसे आप मिलोगे सेबी के बैच में, पहली क्लास होगी कल सेबी का, ठीक है। कल सेबी के पहले क्लासेस कराएंगे हम आपसे, ठीक है।
चैटर्जी सर 100 क्वेश्चन कल कराएंगे, डोंट वरी, अभी क्लासेस चलेंगी आपकी। अभी 100 क्या, अभी 200 300 भी क्वेश्चन होंगे, अभी क्लासेस होती रहेंगे क्योंकि जस्ट इसके बाद दूसरी क्लासेस होगी, ठीक है। तो आज के लिए फिलहाल हम इतना ही रखते हैं। Okay guys, exactly Chatterjee sir PDF मिल गया होगा आपको, हंड्रेड हंड्रेड यानी वन फिफ्टी क्वेश्चंस के पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएंगे। हमने भले से 50 क्वेश्चंस कराए आपके, लेकिन बाकी के क्वेश्चंस आपको मिल जाएगा। 100 क्वेश्चन यानी 150 क्वेश्चन पूरा मिलेगा। ओके गाइस, और भाई आपसे भी एक बार सेशन को शेयर करके लाइक करके 700 कर दो बस, यानी 17 लाइक कम है बस, आप समझ लो आप, ठीक है। तो इसको 700 लाइक करना है दोस्तों, फटाफट ताबड़तोड़ तरीके से 1 2 3 करो फटाफट जल्दी जल्दी। उसके बाद हम विदा लेते हैं, अलविदा लेते हैं आपसे। और गाइस कल फिर से लाइव आना है आपको, आपको बता दें अगर कल तबीयत सही रही, तबीयत सही रही, अगर हम उस हिम्मत में रहे कि क्लास ले सकते हैं तो जरूर लेंगे। और गाइस प्रॉमिस है आपके एग्जाम से पहले आपके सारे बैंकिंग और सारे आपके क्या तो करंट बैंकिंग और करंट अफेयर्स आपका कंप्लीट करा देंगे दोस्तों, और आपको याद रखना है, ठीक है, ठीक है। सो गाइस आज के लिए फिलहाल इतना ही। हर हर महादेव दोस्तों, भैया महादेव भैया आप सभी अपना ख्याल रखना और कल फिर से मिलेंगे, जरूरत हो तभी बाहर निकलना, ठीक है। <coughs> गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या 100% fully on government of India के द्वारा। अब आरबीआई के इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं है एनएचबी में, आरबीआई कोई इंटरप्ट नहीं करती एनएचबी में, अब पूरी की पूरी तरीके से ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, ठीक है। विपिन अभी हार्ड लेवल अभी आएगा, अभी आया ही कहां था, अभी तो हम लोग बैंकिंग और आरबीआई तक ही खेल रहे थे, ठीक है। तो thank you guys, bye, take care, good night, शुभरात्रि, सबा खैर, हर हर महादेव दोस्तों। कल फिर से मिलेंगे गाइस, याद रखना Y three zero seven bank Mahapack plus, okay. कल मिलते हैं सेबी की क्लास में। थैंक यू दोस्तों।